यही कारण है कि 21 अक्टूबर 1951 को दिल्ली के राघूमल गल्स हाई स्कूल में जन संग का पहला राष्ट्रिय सम्मेलन बुलाया गया शामा प्रशाद मुखर जी इसके अध्यक्ष बने और संस्थापक सदस्षों में संग प्रचारक बलराज मधोक और दीन दयाल उपाध्याय जी स्चामिल हुए यानि कि यदि यह कहा जाए कि बीजेपी की स्थापना एक कॉंग्रेसी नेता के द्वारा हुई थी तो इसमें कोई दोराय नहीं होगा शामा प्रशाद मुखर जी कॉंग्रेस छोड़ कर आए और फिर उन्होंने आकर के इस पार्टी की स्थापना की बीजेपी का जो ठिंक टैंक है बीजेपी की जो असली पकड़िये जो रीड की हड़ी है जिसका नाम है आरेसेस उसके प्रमुख मोहन भागवत जी का हाल ही में बयान वाइरल हो रहा है जिस वाइरल बयान से ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आरेसेस बीजेपी की कार्यश अली से प्रसंद नहीं है और आरेसेस प्रसंद नहीं है इसका सीधा सा अर्थ ये है कि वो कोई बड़ा परिवर्तन समाज में ला सकती है चुनावी जानकारों का और बहुत सारे मीडिया विसलेशकों का कहना है कि इस बार के चुनाव में बीजेपी के द्वारा अरेसेस के द्वारा उत्तर प्रदेश पस्चिम बंगाल जैसे छेत्रों में पूरी तरह निसक्रियता दिखाए गई यानि कि इस एजेंडे को ब्रकरार रखने में कि जो बीजेपी कहती है कि मोदी की गारंटी बोले नहीं हम देश की गारंटी चाते हैं जिस प्रकार से अयोध्या मंदिर की प्रान प्रतिष्था को लेकर के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के द्वारा अपने आप को पुजारी के रूप में व्यक्त करना, साथ ही साथ ऐसे लोगों को हाल ही के समय पार्टी में शामिल करना, जो पहले RSS और हिंदूों को बला बुरा कहते रहे, उन्हें पार्टी में मिला लेना, ऐसे लोगों को पार्टी के अंदर जादा महत्व देना, बीजेपी के अंदर जादा महत्व देना, जो पहले Hindu विरोधी या फिर BJP विरोधी रहे हैं उन्हें तवज्जो देना और Hindu वादी थौट को बढ़ा कर आगे ले जाने वाली नुपुर शर्मा जैसे कारे करता और नेताओं को हासिये पर बिठा देना इससे RSS बेहद खफा है इस बात को और ज्यादा बल मिलता है जब मोहन भागवत जी का हाल ही में नागपूर में बयान आता है और साथ ही साथ जैसे शिवसेना का मुखपत्र है सामना जैसे चाइना का मुखपत्र है Global Times ऐसे ही RSS का एक अख़बार है जिसका नाम है Organizer जो की अंगरेजी में लिखा जाता है उस पूरे लेटर के अंदर BJP क्य कुहारी और RSS के क्या भेद हैं या मत भिन्नताएं हैं इस विशह पर चर्चा हुई अब एक बड़ा प्रशन जो ये लोग नहीं जानते कि BJP और RSS में क्या connection है आज का सेशन देखिए उससे आपको ये clarity होगी और इस सेशन के बाद आपको ये समझ में आएगा कि अगर RSS चाले तो क्या वाकई में सरकार से BJP को हटा कर या फिर सरकार में से BJP के नेता जो की RSS को avoid कर रहे हैं उन्हें हटा कर दूसरी सरकार बनाई जा सकती है इस विशह को आज के सेशन में आपको समझना है क्योंकि हाल ही में मोहन भागवत जी के जो बयान है जिसमें ये है कि true सेवक is not arrogant असल में प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी अपने बारे में अक्सर प्रधान सेवक कहते हैं इसमें मोहन भागवत जी का ये बयान जो की RSS के प्रमुक हैं और जो लोग नहीं जानते RSS क्या होता है RSS का BJP पर क्या influence है RSS का कहने का मतलब है वो आज के इस detail session में detail में समझ जाएंगे लेकिन मोहन भागवत जी का ये बयान कि एक सेवक जो होता है ना सच्चा सेवक वो arrogant नहीं होता arrogant का मतलब एहंकारी नहीं होता गुसेल नहीं होता गमंडी नहीं होता ऐसा बयान निश्चित ही सेवक टर्म को पकड़ कर प्रधान सेवक टर्म को पकड़ कर दिया गया है साथ ही साथ इन्होंने एक चीज और पर बयान दिया है मोहन भागवत जी ने और वो बयान है मनीपूर को लेगर के मनिपूर को लेकर कहा है कि मनिपूर पर ध्यान कौन देगा अगर आपको ध्यान हो तो मनिपूर हिंसा जिसको साल भर से उपर हो चुका है जिसको लेकर के बीजेपी के खिलाफ इंडी अलाइंस ने जबरदस्त प्रचार किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि मनिपूर जल रहा ह प्रधान मंत्री एक बार भी वहां नहीं गए हैं, प्रधान मंत्री ने मनीपूर को लेकर कोई काम नहीं किया है, अब RSS जो की इनकी विचार धारात्मक रूप से रीड की हड़ी है, वो BJP से सवाल पूछ रही है कि कौन मनीपूर पर ध्यान देगा, किसने उनके हाथ में बं जा रहा है चुनावी हलकों में, क्योंकि इस प्रकार से राम मंदर जैसे मकारे करम के बावजूद BJP का उन छेत्रों में हार जाना, जो मेन लेंड कोर, मतलब आयोध्या जैसी जगह पर BJP का हार जाना, एक बड़ा प्रशन खड़ा करता है कि निश्चित ही वो जो कैडर है जो कि BJP के लिए हमेशा बैकबोन बन कर काम करता रहा है, क्या वो निश्क्रिय रहा, क्या उसने BJP को सपोर्ट नहीं किया, क्या BJP का अती एहंकार ये समझ लेना कि हम सब कुछ सही कर देंगे, या ये समझ लेना कि जो हमारे पास आएगा, वो हमारी विचारधारा में मिल जाएगा, ये अती एहंकार इन दौनों में रिफ्ट की वजह बन गया है, आज के बहुत सारे कमेंट से इसको समझेंगे, लेकिन पहले उन लोगों के लिए ये जानकारी जो RSS के बारे में नहीं जानते, साथियों, एक दौर था जिस समय भारत के अंदर हिंदू-मुसलिम के बीच में कंफ्लिक्ट क्रियेट होने लगा था, हिंदू-मुसलिम के बीच का कंफ्लिक्ट अगर इतिहास में चल कर देखा जाए, तो 1905 में सबसे पहले तब हलाई लाम लाइट में आया जब बंगाल विभाजन हुआ, बंगाल विभाजन के समय, बंगाल विभाजन में हिंदू-मुसलिमों को लड़ाने का प्रयास उस समय एक दुर्जन विक्ति हुआ करता था, जिसका नाम था लौड करजन, उसने किया था, क्योंकि अंगरेजों की नीती थी कि फूट डालो और राज करो, फूट डालो राज करो की नीती को ध्यान में रखते हुए, अंगर जोने प्रयास नहीं किया था, लेकिन वो इस बार इस प्रयास को करने में कामियाब हुए, प्रयास करने में कामियाब हुए, परिणाम यह निकला कि 1906 के अंदर आगा खा के नेतरत में नवाब सलीमुल्ला को लेकर के एक गठन किया गया Muslim League नामक संग्ठन खा, वही Muslim League जो क किस प्रकार से भारत के विभाजन की नीव डाली, खैर, 1906 के अंदर Muslim League का गठन होता है, 1911 के अंदर वापस से बंगाल विभाजन को रद कर दिया जाता है, कोलकाता से राजधानी को उठाकर दिल्ली ट्रांसफर कर दिया जाता है, साथ ही साथ भारत के अंदर इसी दौर के हैं, और उन आंदलों के अंदर भारत, अंगरेजों के द्वारा, Muslimानों को दी गई एक विशिस्ट सुविधा, जिसे separate electorate कहते हैं, उसको मान लेता है, अब इसको ऐसे समझे कि 1909 के अंदर मारले मिंटों सुधार हुए थे, मारले मिंटों सुधार के अंदर, मारले मिंटों पर वोट नहीं देगा, तो इस प्रकार से एक separate electorate की विवस्था, अंगरेजों ने 1909 में और कर दी थी, यानि कि अब मुसलमान और ज्यादा यूनाइट होने लगे थे, 1906 के अंदर Muslim League का गठन, 1909 के अंदर separate electorate, separate electorate यानि कि मुसलमान ही मुसलमान को वोट देगा, इस प्र पुर्जोर विरोध किया, उस समय की कॉंगरेज ने पुर्जोर विरोध किया, बोले नहीं साब, आप ये मत दीजिये, ऐसे तो हमारा देश तूट जाएगा, अगर कोई व्यक्ति अपनों को ही वोट देने लगेगा, तो फिर धीरे धीरे वो अपनों के बारे में ही सोचन 9 में, इसको अब माननेता देदी, माननेता देदी का मतलब ये हुआ, कि अंगरेजों के खिलाफ, मुसलमानों का साथ पाने के लिए, सेपरेट इलेक्टोरेट जैसी चीज को भी, कॉंगरेस ने सही मान लिया, कि ठीक है, मुसलमान, मुसलमानों को वोट दे, लेकिन फिलहा का खयाल रखते हुए आगे बढ़े तो निश्शित ही एक दिन अपने लिए अलग देश बनाने में कामियाब हो जाएंगे समय बढ़ता गया अंग्रेज नहीं रुके उनने 1919 के अंदर मांटे की चैंस फोर्ड सुधार किये उसमें जो पहले मुसलमानों को सेपरेट इलक्टोरेट दिया था अब अंग्रेजों को दे दिया सिखों को दे दिया धीरे धीरे सेपरेट इलक्टोरेट यानि कि वो व्यक्ति अपनों को ही वोट देगा लोगों के अंदर फूट डालने का काम अंग्रेजों ने और शुरू कर दिया इस तरह की परिस्तितियों को बन 1925 के दिन दशहरे के अवसर पर नागपूर के अंदर की साथियों आज यह स्वमसेवक संग्धन दुनिया का सबसे बड़ा स्वमसेवक संग्धन बना हुआ है 2025 में इसके 100 साल पूरे होने वाले हैं नागपूर के अखाडों में यह संग तयार हुआ एक तरह से ऐसे समझेए कि जब सब अपने अपने लिए बाते कर रहे हैं तो हिंदू के लिए कौन बात करेगा इसके लिए एक संग्धन बनाया गया नाम इसका स्वमसेवी संग्धन क्यों रखा गया क्योंकि यह वॉलेंटरी लिथा यानि यह ऐसा ओर्गेनाइजेशन था जिसमें किसी को कोई तनखा नहीं मिलेगी इसे केवल आइडियोलोजी मिलेगी यह विचार करेगा कि देश को युनाइट कैसे रखना है क्योंकि अंग्रेज देश को तोड़ने का तमाम प्रयास कर रहे हैं तो इन सब को एक कैसे रखना है इसके लिए आरेशेस की स्थापना केशव बलराम हैडगवार जी के द्वारा 27 सितंबर 1925 को नागपूर के अंदर की गई आरेशेस की स्थापना हो गई आरेशेस अपनी बाते रखना शुरू की दीरे दीरे सांग्ठनिक छमताएं विक्सित होने लगी 1925 में इस्थापित हुई आरेशेस इतना एक्सपर्टाइज तो नहीं रखती थी राजनिती में जितना कॉंगरेस को था क्योंकि कॉंगरेस तो पहले से चली आ रही पार्टी थी आरेशेस के द्वारा बहुत से ऐसे निर्णे लिए गए जो की हिंदों को ध्यान में रखकर रिखे जा रहे थे यारी ऐसे निर्णे की हिंदों का हित कैसे हो इसको ध्यान में रखकर आरेशेस अपने द्वारा कारय का संचालन कर रही थी हेडगवार जी के द्वारा 17 लोगों के साथ मिलकर अपने ही जगे अपने ही घर में बैठ करके इसकी स्थापना की गई थी धीरे धीरे इसका संग का नामकरण हुआ राश्ट्रिय स्वंसेवक संग 17 अप्रेल 1926 को इसका नामकरण हुआ मेरे जनम दिवस के दिन इसके बाद में साहब धीरे धीरे ये काम और बढ़ने लगा और हेडगवार जी को सर्वसंमती से संग का प्रमुख चुन लिया गया सरसंग चालक इने बना दिया गया सरसंग चालक इस समय पर मोहन भागवत जी है यानि जिस प्रकार से हेडगवार जी उस समय थे आज इस प खान खान ही मिलती है किसी को भी कोई भी अलग से फैसिलिटी नहीं मिलती है सभी लोग एक जैसी यूनिफॉर्म रखते हैं एक जैसा विचार रास्ट्र की एकता भारत की एकता हिंदु रास्ट्र की स्थापना इस विचार को लेकर आगे बढ़ते हैं संग परिवार में 80 से ज्यादा सम्विचारी और आनुशंगिक संग्ठन है बस इस बात पर ध्यान दीजेगा असी से ज्यादा सम्विचारी यानि कि एक जैसी थौट रखने वाले संग्ठन है आरेसिस के अंदर संग्ठन है दुनिया के लगभग 40 देशों में आरेसिस सक्रिय है 56,000 से ज्यादा दैनिक शाखाएं लगती हैं शाखाएं का मतलब है कि रोजाना लोग इखटे होते हैं बातचीत करते हैं और यहां पर कोई भी पॉलिटिकल बात नहीं होती है देश में जो करीब 13,000 सापताहिक मंडली होती है 9,000 मासिक शाखाएं मन्थ और मन्थ यह लोग मिल करके चर्चाएं करते हैं इसमें कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता है कि साब आप गए और आपने कोई रजिस्ट्रेशन करा लिया नहीं बस आप पहुंच गए इस आधार पर आपक को कुछ सेंस बनेगा असल में बीजेपी की जो असली ताकत है वो यही संग है संग क्यों है आप विचार कीजिए 80,000 से ज्यादा तो संग्ठन है RSS के पास एक करोड से ज्यादा प्रसिक्षित सदश्य है यानि कि यह वैसे प्रसिक्षित सदश्य है जो की परेड ग्राउं और जो देश के लिए काम करना चाहते हैं इंट्रेस्टिंग बात देखिए यही जो ताकत है यही बीजेपी को इस्थापित करने में काम आई थी अब आप पुछेंगे वो कैसे तो चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं यह जो 80 संग्ठन है इस पर ध्यान दीजिएगा अस RSS का प्रयास था कि कैसे हिंदों को लेकर एक किया जाए हिंदों की एक ताक केवल हिंदों के बारे में विचार क्योंकि एक तरफ मुस्लिम लीग जब वो काम कर रही है तो हिंदों के लिए कौन सा संग्ठन है बस यह थोड़ के साथ आगे बढ़ते जा रहे थे और भारत क कैसे एक रखना इस पर काम करते जा रहे थे महत्मा गांधी जी के जो प्रयास थे वो प्रयास मतलब जैसे कि आपको याद हो कि जब डायरेक्ट एक्शन डे मुस्लिम लीग के द्वारा अनौंस किया गया पाकिस्तान की मांग को लेकर के भारत में बैंकर दंगे हुए तो महत्मा गांधी जी उपवास पर बैठ गए कि नहीं मेरे देश के अंदर दंगे नहीं होने चाहिए हिंदू-मुसलिम भाई-भाई है इन्हें साथ रहना चाहिए तो ऐसी इस्थती में इन दौनों के बीच में कुछ रिफ्ट्स पैदा होने लगी कि आप इस तरह से इनको साथ मत लीजिए ये लोग जो हैं साथ रहना नहीं चाहते हैं खेर ये वैचारिक मतभेद कई बार कई जगेओं पर कोट भी किये गए हैं कोई बात नहीं एक दिन महत्मा गांधी जी की हत्या हो जाती है महत्मा गांधी जी की जब हत्या होती है तो इस हत्या को संग से इसके चलते RSS को प्रतीबंधित कर दिया गया, नाथूराम गोड जैनेजब महातमा गांदी जी को गोली मारी तो कहा गया कि नाथूराम गोड से संग के विचारों से प्रभावित हैं और ऐसी स्थतिमें संग को बैन कर कर दिया ग여 और संग के जो सरसंग चालक है जैसे फिलहाल के लिए आज जब हम बात कर रहे हैं तो सरसंग चालक मोहन भागवत जी है ऐसे उस समय के सरसंग चालक गुरु गोलवरकर जी को बंधी बना लिया गया ये वो दौर था जिस समय RSS को ये समझ में आने लगा कि हमने देश को एकिकरत करने के लिए हिंदु को यूनिफाइड करने के लिए प्रयास तो कूब की लेकिन राजनीती में हमारा कोई भी interference नहीं है हम पर प्रतिबंद लगा तो हमारे पक्ष में खड़ा होने वाला कोई भी नहीं है जब पक्ष में खड़े होने वाला कोई भी नहीं है अपनी बात रखने वाला देश के मंच पर बात करने वाला कोई भी नहीं है तब पहली बार RSS को realize हुआ कि नहीं हमें राजनीती में आने की आवशकता है हमारी एक विंग ऐसी हो जो राजनेतिक मंच पर राजनेताओं के सामने जाकर वाद विवाद करे और डिसकस करे कि नहीं आप गलत हैं आप हम पर गलत आरोप लगा रहे हैं राजनेती का अपना महत्व है ठीक है ऐसे ही RSS को दूसरी बार जब देश में आपातकाल लगा तब बेंग किया गया और तीसरी बार जब बाबरी मस्जिद विधवन्स हुआ उस समय पर भी RSS को बेंग किया गया ठीक है साब RSS की बेंग की कहानी सुनी अब RSS से BJP कैसे बनी उस पर चलते हैं और साथ ही साथ RSS पर से प्रतिबंद कैसे हटे कैसे RSS को इतनी इजज़त फिर मिलना शुरू हुई उस पर चर्चा करते हैं बात है 1962 जब चीन ने धोके से भारत पर आकर्मन कर दिया उस समय पर RSS के कार्यकरताओं के द्वारा जो की प्रसिक्षित कार्यकरता हैं इनके द्वारा सैनिकों की मदद के लिए उनको अपनी तरफ से रसद पहुचाना जहां जहां पीडित हैं उनको उपचार देना सरहदी इलाकों में पहुच करके सैनिकों के पास सहायता पहुचाना ये काम RSS ने किया मतलब सोच कर देखिए कि जिस समय सरहद पर युद्ध सैनिक लड़ रहा हो तब RSS के प्रसिक्षित कार्यकरता उनके मदद करने के लिए पहुच रहे हैं इस काम को ततकालिन प्रधान मंत्री नहरुजी ने नौटिस किया और ऐसा करते हुए 1963 में गंतंत्र दिवस की परेड में संग को बुलाया कि आप अपने द्वारा जो प्रसिक्षित शाखा के लोग हैं इन्हें लेकर आईए और इस परेड में जिस तरह से सैना परेड करती है ऐसे परेड करवाईए तो यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर 3500 से अधिक एक कॉंटिजेंट यहाँ पर स्वम सेवकों का एक यूनिफॉर्म में पहुचा और परेड ग्राउंड में प्रॉपर तरीके से परेड की गई यानि की जंडे को सम्मान देते हुए देश का यह बहुती खास और एतिह गांदी जी को बुला करके RSS के ही एकनाथ रनाडे हुआ करते थे जिन्होंने इस विवेकानंद शिला इस मारक का निर्मान किया था और इंद्रा गांदी जी से इसका वो करवाया था इनौगरेशन कराया था यानि कि एक तरह से में इस्ट्रीम पॉलिटिक्स के अंदर RSS क वेल्यू मिलने लगी थी ठीक है अब साफ आप सवाल आता है कि RSS ने BJP की स्थापना क्यों की तो हुआ यह कि कैसे हम अपने आपको राजनिती में लेकर जाएं तो इसलिए अब अपने वालेंटियर्स में से BJP की स्थापना का काम करते हैं अब BJP की स्थापना कैसे करनी है इसके लिए क्या करें इसके बारे में अब थोड़ा ध्यान से सुनें देखिए अगर आप Wikipedia पर जाएंगे ना तो RSS के साथ जो जुड़े हुए Organizations हैं उनमें आप BJP को सबसे ऊपर पाएंगे यानि कि मैंने आप से गाना 40 संथन RSS से जुड़े हुए हैं इनमें सबसे ऊप गुलवरकर जी को गिरफतार कर लिया गया RSS की कोई राजनेतिक बात रखने वाला बचा ही नहीं कोई पार्टी नहीं हमारी जो जा करके अपनी बात रखे राजनेतिक समर्थन दिखाए और इसी बीच में जब ये thought process चली रहा था तब एक और काम हुआ और वो क्या था भा काला बाद गुलवरकर जी से जा कर मिले मतलब एक प्रकार से ये समझे की गुलवरकर जी जो की RSS प्रमुक थे शामा प्रशाद मुखर जी जो एक Congressी थे इस घटना से धुखी हो करके कि आप पाकिस्तान से अब दोस्ति कैसे कर सकते हो जब पाकिस्तान अपने लिए धर्म क आधार पर अलग देश मांग करके चला गया, शामा प्रशाद मुखर जी ने पद से इस्तिफा दे दिया, गोलवरकर और मुखर जी ने महसूस किया कि RSS को अब राजनेतिक आवाज की जर्वत है और साथ मिलकर भारतिये जनसंग की स्थापना का ब्लूप्रिंट तयार किया यही कारण है कि 21 अक्टूबर 1951 को दिल्ली के राघूमल गल्स हाई स्कूल में जनसंग का पहला राश्ट्रिय सम्मेलन बुलाया गया, शामा प्रशाद मुखर जी इसके अध्यक्ष बने और संस्थापक सदश्चों में संग प्रचारक, बलराज मधोक और दीन दयाल उप स्थापना की जनसंग के नाम से, अगर आप बीजेपी की वेब साइट पर जाएंगे तो सबसे पहले आपको यही दिखाई देगा अपनी जर्नी में 1951 भारत के जनसंग का उदय और उस जनसंग के उदय के अंदर आप राघूमल गल्स हाई स्कूल का नाम सुनेंगे, दिल अपने बीजेपी के 2014 से और 2019 की सरकारों को नाटिस किया हो, तो समा प्रशाद मुखर जी और दीन दयाल उपाध्याय का नाम समझ में आ जाएगा, क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया कि RSS की क्या कहानी है, कैसे कैसे यह काम चला, अब RSS ने बीजेपी को जन्म दिया, यह आपके सामने आ गया, कि भई अब राजनेतिक चेतना विक्सित करनी है, RSS ने अपने बहुत सारे लोग प्रचारक बनाए, कि भई RSS की बातों को सब के साथ साजा करना है, कोई व्यक्ति प्रचारक लेवल पर अगर पहुंचा है, तो फिर वो शादी नहीं करेगा, शादी प्रचारक हुआ करते थे 1978 में, और उन्हें काम दिया गया सूरत और वडोधरा के RSS के काम काज को संभालने का, 1979 में वो अपने RSS के काम से देली आये, जहां पर उन्होंने RSS का इतिहास और इमर्जेंसी का काल गुजारा, इसी पूरी कहानी में, जब मोदी जी RSS के साथ च आलखंड में, मोदी जी को जन्रल सेकेटरी बना करके भेजा गया, अब देखिए, बीजेपी के अंदर आज भी जन्रल सेकेटरी रैंक का पद है न, स्टेट लेवल पर या केंद्र लेवल पर, वो RSS का ही होता है, RSS का ही नेता वहां जाकर बैठता है, ऐसे ही मोदी जी को गुजरात में जन्रल सेकेटरी बना कर बेजा गया, फिर जन्रल सेकेटरी से उन्हें वहां पर CM बनाया गया, और CM बना कर PM पद के लिए भी RSS ने ही इनका नाम 2012 में प्रस्तावित किया, कि चुकी मोदी जी प्रचारक रहे हैं, RSS की विचार जानते हैं, RSS के लिए राष् राजनाथ सिंग जी के माध्यम से, गोवा अधिवेशन में 2013 में बुलवाया गया, राजनाथ सिंग जी भी RSS के ही कार्य करता रहे हैं, तो इस तरह से RSS ने अपने नेताओं से कहा, कि भाया, मोदी जी का नाम प्रचारित करिये, अच्छा जिस समय इनका नाम लाइम लाइ 2013, टेक्निकली अगर बात किया जाए, तो आज से लगभग 11 साल पहले, यानि मोदी जी उस समय 62 साल के आसपास रहे होंगे, ये सामान तया इस तरह के नेताओं पर फोकस करते हैं, जो कम उम्रके हों, संग की विचारधारा, विचारधारा, हिंदू राष्ट्र की जाल दिया जाए, नहीं, यहां पर विचारधारा ये भी है, कि जो मुसलिम भाई बहन है, वो भी उनके पूरवज भी हिंदू ही थे, वो तो माइगरेश, जो भार से आकरांता आये, उन्होंने उन्होंने कनवर्ट कर दिया, RSS इस बात पर भी कई बार चर्चा कर चुका ह है, अखंड भारत की चर्चा में, पाकिस्तान भी बोले अपना ही था, पाकिस्तान भी अपना ही था, तो बांगलादेश भी अपना ही था, ये सब छेत्र अपना था, अखंड भारत हो, और हिंदू रास्टर हो, अर्थात भारत में रहने वाला हर व्यक्ती हिंदू है, तो RSS के द्वारा आज की राजनेती में बहुत सारे लोगों को आल रेड़ी BJP में भीजा गया है अब आप देखिए नरेंदर मोदी जी को उठा लीजिए राजनाथ सिंग जी को उठा लीजिए नितिन गड़करी जी वेंका या नायडू जी स्वर्गी हो चुके हैं बंदा चाहा तो BJP से हैं वो तो RSS से नहीं है अब इसका क्या लॉजिक है तो अब हुआ ये कि अब BJP को राजनीती करने वाले लोग भी चाहिए थे संग की विचारधारा अपनी है लेकिन संग के कंडिशन्स तो बहुत टाइट हैं बई प्रचारक लेवल का आदमी परिवार वा उसका स्वागत है इस तरह से भारतिय जनता पार्टी में उन लोगों को भी शामिल करने दिया जो RSS से जुड़े हुए नहीं थे इसी के चलते अमिच शहाजी जैसे जो लोग है इनकी एंट्री इसके अंदर हुई थी तो BJP में चाहे योगी आधियत्यनात हो चाहे हिमंत ये वो लोग हैं जो कि RSS से तो नहीं है लेकिन BJP की आइडियोलोजी से हैं और ये इस समय की पोजिशन पर बैठे हुए हैं इतनी बात समझ में आ गई तो ये समझ में आया कि BJP RSS से कितना connected है BJP के जनम में RSS का क्या महत्व है आप इस तरह से सोचिए कि हाँ और सोचिए स RSS के कारे करता बड़े वाले कारे करता थे इसी कारण उनको प्रदान मंत्री के लिए RSS ने नाम दिया RSS ये कर कैसे जाती है उसकी जो शाखाएं है ना जो प्रसिक्षित एक करोड से उपर कारे करता है वो घर घर जाकर परिवार परिवार जाकर लोगों को बताते हैं कि इ की लिए क्या अच्छा है किस प्रकार से देश को चलना चाहिए यह जो कार्य करताओं की फौज है ना जो अनुशाषित फौज है यह असल में बीजेपी की भी बैकबोन है अब वो बच्चा बड़ा हो गया है, अब वो बच्चा बड़ा हुआ है, तो बच्चे के अंदर ये विचार आने लगा है कि मैं RSS के बिना भी चल सकता हूँ, ये बिल्कुल वैसे है, जैसे बच्पन में कभी आप लोगो ने जब साइकल चलाना शुरू किया हो, तो आपके हाथ हलके से, बच्चा जिद करता है पापा से, पापा मेरा हाथ छोड़ो, पापा मेरा हाथ छोड़ो मुझे साइकल चलानी है, आप उस हाथ को छुडाने की जिद करने लगते हैं, ऐसा ही हाल ही के दिनों में BJP और RSS में देखने को मिला है, नडड़ा जी का एक बयान, न जब BJP RSS के बिना भी रह सकती है, इस बयान से बहुत ज़्यादा मामला बिगड़ा, मतलब हाल ही में, जब बयान आया, मैं वो बयान लेकर के आना भूल गया हूँ, शायद मैं लेकर भी आया था, नडड़ा जी का बयान था, और उस बयान में इन्होंने ऐस तरह की एक ला जब नड़ा जी से पूछा गया था, इंडियन एक्सप्रेक्स के अखबार के इंटर्व्यू में, कि RSS आज भी आपको चलाती है, कि तब इन्होंने का नहीं, अब हम अपने आप चलते हैं, असल माइने में जिस RSS ने BJP को खड़ा किया, अब वही RSS को ये बात सुनने में मिले कि सहाब हम तो अब अपने आप से चल लेते हैं, ये बात अपने आप में बहुत ज़्यादा नुकसान पहुचाई, ये नुकसान पहुचाई और इसके पीछे का बड़ा कारण, ये बयान नड़्दा साब का एक दिन में नहीं आया था, इस बयान के पीछे की कहानी औ रचास ले थे अडवानी जी अडवानी जी ने उसके लिए रथ यात्रा निकाली थी जनता को पूरा एक इकरत किया था लेकिन रामマंदिर इनाउगरशन में उन्हें एस्वस्थ बता करके उस जगे ले जाया ही नहीं गया कहीं ऐसा ना हो कि राम मंदिर उधगाटन में अडवानी जी पूरी लाइम लाइट ले लें कि देखो इनकी वज़े से राम मंदिर बना है नमबर दूसरा आरेसेस ने प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी जी को वहाँ पर पुजारी के भेश में खड़े होने का विरोध किया था भाई आप इस पूजा को ना करें ये काम संत महत्माओं का है उन्हें करने दें लेकिन आरेसेस की इस बात को भी इग्नोर किया गया आरेसेस ने अपने द्वारा कुछ लोगों का नाम सजेस्ट किया था गैस्ट लिस्ट के अंदर कि इन्हें बुलाईए जिन्होंने मंदिर निर्मान के लिए इतने प्रान प्रतिष्ठा ली है एहुद्या के आसपास बहुत से ऐसे परिवार हैं जिन्होंने चपले नहीं पहनी राजपुतों ने सर पे पगड़ी नहीं बांदी कि जब तक मंदिर नहीं बन जायागा हम यह प्रन लेते हैं बोले उन्हें आप सम्मान कारेकरम में बुलाईए उन्हें बीजेपी ने इस कारेकरम के अंदर नहीं बुलाया RSS ने बीजेपी से ये कहा था राम मंदिर इनाउगरेशन के दौर में कि आप इस कारेकरम को जनता का कारेकरम रहने दें इसे political event ना होने दे, इससे नुकसान होगा, राम सब के हैं, राम को किसी एक party से, किसी एक कारेकरता से, किसी एक परिपार्टी से ना जोड़ें, बोले इससे आपको नुकसान होगा, RSS की इस बात को भी BJP ने नहीं सुना, साथ में ये भी कहा गया कि उन लोगों को इस कारेकर के कारेकरम का रंग दे दिया गया, जो कारेकरम पूरे देश का होना चाहिए था, उसे एक party विशेश का कारेकरम दिखा दिया गया, इससे राम मंदिर पर BJP की छाप छूट गई, लेकिन राम असल में सब के हैं, RSS यही कहता है, RSS ने हमेशा से यही कहा, और यही कारण है, कि RSS और BJP के बीच में मत भिन्नता आई, यही कारण है कि आयोध्या और उत्तर प्रदेश में जो कारेकरता RSS के थे, वो सक्रिये नहीं हुए, मंदिर निर्मान के बाद, BJP के इस एजेंडे को जिसमें मोदी जी ने अपनी गारंटी कहकर के प्रचारित करना शुरू किया, RSS के कारेकरता प्रचारित करने नहीं निकले, उन्होंने कहा ठीक है, अब आप बड़े हो चुके हैं, नडडा जी खुद कह रहे हैं कि अब हम सक्षम हैं, तो सक्षम है तो जाईए और खुद इसे कर लीजिए, जिस आयोध्या में राम मंदिर को लेकर के इतना प्रचार हुआ, उस अयोध्या में बीजेपी हार गई, जिस उत्तर प्रदेश में ये पूरा मुमेंट चला, उस उत्तर प्रदेश में बहुत बुरी तरह से बीजेपी को शिकस्त का सामना करना पड़ा, ये वो कारण है जो हाल ही में मोहन भागवत जी के बयानों से सैंस किये गए और जो और्गनाईजर नाम का जो निउस पेपर है उसके अंदर लिखे गए, तब युसे निका गया, ठीक है, तो यहाँ पर RSSS शीफ मोहन भागवत जी ने 10 जून को नागपुर के संग के कारे करताओं के विकास वर्ग के समापन में कहा, कि चुनाव राजनितिक और रा जान सिवक वाली जो लाइन है मोदी जी की, मतलब एक तरह से ये कि मोदी जी को RSSS ने अपनी तरफ से प्रमोट किया, अब मोदी जी RSSS को क्रॉस कर रहे हैं, ऐसा हिंट निउस चैनल वाले RSSS चीफ की बात से निकाल रहे हैं, जब चुनाव होता है तो मुकाबला जरूर करार दिया, मुले इस तरह की चीजे नहीं करनी चाहिए थे, तो मोहन भागवत जी के द्वारा ये जो बात की गई, ये नागपूर में कही गई, नागपूर जहां से RSSS का गड़ है, जहां से ये सारी बाते कही जाती है, RSSS जिस प्रकार से हर वर्ष अपनी बाते करता है इस प्रकार भी, मोहन भागवत जी ने इस तरह की बाते इस जगे पर कही थी, ठीक है साथ, चुमाचुनावी मुकाबला इस पर नहीं होना चाहिए, संसद में सहमती बनाने पर प्रयास होना चाहिए, विपक्ष को विरोधी नहीं, प्रतिपक्ष कहिए, जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, इस प्रकार से अगर सरकार कुछ कार्य कर रही है और विपक्ष उस पर कुछ बात बोल रहा है, तो उसे विरोधी के रूप में ना लें, उसे भी एक आइडिया लें, उससे भी कुछ सीखें, और उन्हें भी साथ लेकर चलने का प्रयास करें, आरेसिस रहा हो, मरियादा का पालन करें, एहंकार ना करें, वही सच्चा सेवक कहलाता है, और तो और महाण भागवत जी के द्वारा मनिपूर भर भी वयान दिया गया, उसमें कहा गया कि एक साल से मनिपूर शांती की रहा देख रहा है, आपको याद होगा ये मनिपूर का मामला बहुत जादा उठाया गया था, बीते दस साल में राज में शांती थी, लेकिन अचानक वहाँ गन कल्चर बढ़ गया, जरूरी है कि इस समस्या को प्रात्मिक्ता से सुलजाया जाए, अब ये वाली जो बात आई, RSS Chief की इसके लोग मायने निकाल रहे हैं, और मायनों में स calculation में ये लगाती रह गई कि हम यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरेंगे, वो वहाँ पर नहीं निकल के आए, इसके पीछे का बड़ा कारण निकल कर आया कि इन्हों ने अपनी पार्टी में ऐसे लोगों को टिकेट दे दिये, जो पहले BJP या RSS को गाली देते उन्हें अपने सीट पर टिकेट दे दिया, इससे लोगों का मनोबल तूट गया, इनका कहना है कि जो कारेकरता आपके साथ लंबे समय से काम कर रहे थे, कहते हैं उत्तर प्रदेश में RSS के द्वारा दस लोगों का नाम सजेस्ट किया गया था टिकेट बटवारे में, लेक मनिपूर पर इनके बयान के माइने हैं कि RSS खुद ये कह रहा है कि नहीं मनिपूर पर मामले को सुल जाना चाहिए, मनिपूर मामले पर हमने आलरेडी कैई सेशन किये हैं, आप जाकर अपनी पार्टशाला पर सुन सकते हैं, हमने पूरा डिटेल वहाँ पर आपको बताया ह हुआ है, रहा सहा कसर इनकी तरफ से जो अखबार लिखा जाता है उसने पूरा कर दिया, जेपी नडड़ा जी का बयान तो काफी खतरनाक था, जिससे देखी क्या होता है, ऐसा नहीं है कि कोई WhatsApp ग्रुप हो, जिससे RSS जाकर तुरंट सब को कहती हो, एक करोड कारे करता हू को कि हाँ भई कारे करता हूँ, एक्टिवेट होने का समय आ गया है, हो जाओ, कोई sleeper cell नहीं है कारे करता, विचार धारात्मक रूप से जुड़े हुए साथ लोग है, वो विचार धारा से जुड़े हुए लोगों का मनोबल तूटता है, जब BJB का चीफ ये कहते हुए प जार नहीं है, कि वो कहेंगे कि हाँ भई आराम करो, अब मत उठना, वो आटोमेंटिक सक्रिस्क्रिया हो गया, कि अब आपको मेरे काम की वैल्यू ही नहीं है, तो मैं काम क्यूं करूँ, बोले यही कारण हुए, कि इन होने जिस तरह से ये बाते कही, कि भाजपा को RSS के सम रहा है, सुनिल बंसल जी का चल रहा है, कि उन्हें BJP का अध्यक्ष बनाया जा सकता है, अगर इस पात का नुकसान जो हुआ है, उसे कवर करना हो तो, ठीक है, तो ये सारी बाते निकल करके आई, अच्छा, अब ये वो है, और गनाइजर करके, वाइस आफ दी नेशन करके RSS का मुखपत्र है, यानि कि एक तरह से कहिए कि जैसे चीन का ग्लोबल टाइम से एक तरह से इनका अख़बार है RSS का, उसमें ये प्रपर बात लिखी गई, क्या लिखा गया, कि लोकसभा दो हजार चॉबिस वर्डिक्ट इस इंडिकेटर बेट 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 in its favor due to multiple reasons. Thankfully, it has the honesty to accept its shortcomings and take corrective actions. BJP को सोचने की आवशकता है कि उसना ऐसी क्या गलतियां की थी, और गनाइजर के अंदर ये बातें लिखी गई, और गनाइजर उनने सो से चला हा आ रहा अख़बार है, जिसके अंदर ये बातें प्रॉपर तरीके से लिखी गई है, और यहा इस पर हमने अपनी तरफ से आप लोगों को प्रॉपर सेशन किया, जिसमें मैंने बताया है कि BJP अपने ही हतियार से हारी है, मैंने इस पर आपको सोचल मीडिया का पूरा तरीका बताया था, ठीक है, इसके अंदर ये भी कहा गया, कि RSS के जो लोग थे, जो एक समय पर पार मंदिर बना दिया है, BJP ने कहा कि हमने तो अपनी तरफ से राम मंदिर बना दिया है, इस काम के मुमेंट को अगर आपने खुद से अपने हाथ में ले लिया, तो ये आपके ओवर कॉन्फिडेंस को दर्शाता है, और ये जो ओवर कॉन्फिडेंस है, और साथ में ये वाली का फोन नहीं उठा रहे हैं, किसकी की बात नहीं कर रहे हैं, वो अपने चेतर में दिखाई नहीं पड़ते हैं, उनको कोई मैसेज कर दिया जाए तो उसका जवाब नहीं मिलता है, इसी प्रकार से इन्हों ने जो सबसे बड़ी बात उठाई ना, वो महाराष्ट को लेकर उठाई, कि महाराष्ट में नहीं इतना नुकसान क्यों हुआ, बोले देखो, बीजेपी और शिवसेना तो एक नैचुरल अलाई है, ये लंबे समय से साथ रहे हैं, बाला साहिब ठाकरे के समय साथ चले आ रहे हैं, लेकिन साहब आप लोगों ने NCP को भी अपने में मिला लिया, उनकी आवशक्ता क्या थी, सरकार तो बीजेपी और शिवसेना से मिलकर बनी गई थी, उनको साथ में लाने से पार्टी कारेकरता का मनोबल तूट गया, जिस NCP सरद पवार जी की पार्टी से तोड़ करके अजीद पवार जी के ग्रूप को इधर लाया गया, बोले ये लोग तो पूरे टाइम का हम को गाली देते रहे, यानि RSS को, हिंदू के एक्टिविजम को इनको हमेशा क्रिटिसाइज करते रहे, आप इनको अपने साथ बुला लिए, तो जो कारे करता इनके खिलाफ रहा हमेशा वो कैसे चार्ज हो जाए, आप किसी को भी बुलाए, अपना बस पट्टा पहनाए, कहे कि अब ये हमारी विचारधारा से समर्तन रखते हैं, हम इनके साथ हैं, तो बोले, आप लोगों ने ये जो काम किया ना, इस से पूरी तरह से लोग मतलब आपसे नाराज रहें, पीपल इंसल्टिंग राम एंड हिंदु धर्मा, गैट ए रेड कार्पेट, वैलकम, बटे यंग सीजन्ड नुपुर शर्मा, इस स्कॉल्ड इड हार्शली और पब्लिकली, बोले, जो लोग आपको गाली देते रहें, उनको तो आपने रेड कार्पेट पर बुला के सम्मानित किया, और नुपुर शर्मा जैसे जो कारे करता रहे, जिन्होंने आपके लिए इतना काम किया, उनको आपने पब्लिकली डाट दिया, आपको याद होगा नुपुर शर्मा का बयान, जिसके चलते हुए बीजेपी ने इनने अपने पद से बरखास्त कर दिया था, जबकि नुपुर शर्मा के बयान में ये बात बार बार कही थी, कि नुपुर शर्मा ने जो भी बाते कही वो हदीज को ध्यान में रख कर कही थी जो अल्रेडी हदीज में लिखा हुआ है, मुसलिमों के टेक्स्ट में लिखा हुआ है वहाँ से बाते लिखी गई थी, उसके बावजूद कोई भी उसके साथ आकर खड़ा नहीं हुआ अगर उसने मिस्टेक की थी, तो क्या उसको इस तरह से टीट करना चाहिए था बोले यही कारण था कि बीजेपी का जो कारे करता इनके लिए करनाटका के अंदर, तमिलाडू के अंदर, पस्चिम बंगाल के अंदर लड़ने के लिए खड़ा हो जाता था, वो बीजेपी के इस रवाइये से सोच गया कि यह अपने लोगं को कभी भी किनारा कर सकते हैं जो लोग इनके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, उनको ये कभी भी 是啊ड कर सकते हैं नुपुर शर्मा के केस में बीजेपी का उनको साथ ना देना, टॉप लीडर्शिप की तरफ से ये मैसेज होना कि नुपुर शर्मा को अकेले लड़ाई लड़ने दो, ऐसी इस्थिती में और कारेकरताओं का मनोबल तूट गया कि पार्टी हमारा साथ कभी भी छोड़ सकती है और ऐसी इस्थिती में कारेकरता डी मॉटिवेट हो गया, रही बात राम मंदिर के इनाउगरेशन की, तो जो ये सेलिबिर्टी बुलाए गए थे, इन सेलिबिर्टी को लेकर के RSS एक मत नहीं था, महरास्ट्रा पॉलिटिकल क्राइसिस को लेकर के भी ये बार बार ये क प्रोजेक्ट कर रही है, तो देखिए, जैसा मैंने आपसे कहा, कि इनका कोई WhatsApp ग्रूप नहीं है, जहां एक करोड़ लोगों को मैसेज भीज दिया जाए, लेकिन अब एक अंडर करंट चलना शुरू हो रही है, और वो अंडर करंट क्या चल रही है, लोगों के बीच में, कि मोहन भागवत जी आदित्यनाथ से खुश है, योगी आदित्यनाथ जो कि मतलब इस पूरी की पूरी विचारधारा को लेकर आगे चल सकते हैं, और भविश्य में, जैसे कभी नरेंडर मोदी जी को प्रोजेक्ट किया गया था, आपको याद होगा, कि योगी आदित्यन जी के साथ गोरकपूर में मीटिंग हुई है, अब गोरकपूर में मीटिंग हुई है, ये ख़बर सुर्खियों में चल रही है, तो अब ये RSS के कारेकरताओं को मैसेज दिया जा रहा है, कि अगले PM के लिए संभव है कि मोयोगी आदित्यनाथ का नाम RSS आगे करे, में पर आज योगी आदितनाथी 50-55 साल के आसपास है, तो अगले 10-15 सालों के लिए कोई व्यक्ती PM पद पर रह सके, RSS उस तलाश में अब निकल चुकी है, और ऐसे में नाम योगी आदितनाथी का आ रहा है, कि हो सकता है, कि RSS आप इन्हें प्रमोट करे, क्योंकि संभ के एक बात और भी कहना है, कि RSS का केma है कि अधु का काम है, इसमें Maram Lalla की परान प्रतिस्था को राजनेतिक नहीं राश्टिया आंडोलन बनाना था, आपने इसको राजनेतिक आंडोलन बना दिया, RSS की छलाव ती की परान प्रतिस्था लोकसब़ चुनाओ के बाद हो, बादवानी जी को प्रान प्रतिष्था कारेक्रम से दूर रखने की कौशिश की गई इससे रस्स कुछ नहीं था टिकेट बटवारे को लेकर जो तरप्रदेश में टिकेट बटवारा हुआ उसको लेकर रस्स कुछ नहीं